Hello and welcome दोस्तों टू 5 minutes engineering. आज का वीडियो आके बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज भैया आपका मैं कंफ्यूजन दूर करने वाला हूं। हाँ जी, कंफ्यूजन बहुत ज्यादा होता है इन दो टर्म्स को लेके। कई बार भैया एक ही सेंटेंस में दोनों को बोल देते हैं और ऐसा लगता है कि दोनों का एक ही मतलब है, लेकिन ऐसा नहीं है। कॉइन्स अलग होते हैं भाई साहब, token अलग होते हैं। इनमें क्या क्या बातें आपको पता होनी चाहिए वो सारी की सारी आज इस वीडियो के थ्रू आप तक मैं पहुंचाने वाला हूं। आपका कम से कम समय लूंगा, अपने तरफ से ज्यादा से ज्यादा कंटेंट डिलीवर करने की कोशिश मेरी इस वीडियो में रहने वाली है। तो दोस्तों सबसे एक बेसिक डिफरेंस मैं आपको यहाँ पे पहले ही बता देता हूं शुरुआत में इस वीडियो के, coin और token में। देखो, कुछ टाइप के प्राणी होते हैं, अलग अलग भिन्न भिन्न प्रकार के प्राणी होते हैं। कुछ प्राणी ऐसे होते हैं जो कि अपने घर में रहते हैं, अपना उनका खुद का अपना घर होता है, वो प्राणी अपने खुद के घर में रहते हैं। ऐसे प्राणियों को अपन कहते हैं coin. क्या कहते हैं? coin. और कुछ ऐसे प्राणी होते हैं जिनका खुद का घर नहीं होता, वो on the top of other house, दूसरे के घर में रहने का प्रयास करते हैं, जिनको अपन बोलते हैं token. उनका खुद का घर नहीं होता। अब यहां पे वो जो घर है वो है Blockchain टेक्नोलॉजी। घर का मतलब क्या? Blockchain technology. Always remember, ये जो coin होता है they have their own blockchain. ये चीज अपने को दिमाग में रखनी है, याद रखनी है। लेकिन tokens do not have their own blockchain, they reside on to other coins blockchain. दूसरे coin के Blockchain पे भैया बैठे रहते हैं, जिनको अपन token बोलते हैं। अब यहां पे जैसे कि एग्जांपल के तौर पे मैं आपको बताऊं तो coin, जैसे कि फॉर एग्जांपल btc की बात करते हैं अपन, बिटकॉइन की बात करते हैं, तो उसका coin क्या भैया? btc, bitcoin, और उनका Blockchain भी है, खुद का Blockchain है। उसके बाद अपन बात करते हैं eth, ईथर की भैया बात करते हैं, इसका खुद का Blockchain है, ये coin है ईथर, इसका खुद का Blockchain है, इथीरियम डिस्ट्रीब्यूटेड, ये अपने को पता है, ये अपन देख चुके हैं, समझ चुके हैं। यहां पे अगर मैं token की बात करूं तो ऐसा कुछ है ही नहीं, खुद का Blockchain है ही नहीं। अगर अपन इथीरियम की बात कर रहे हैं तो उसका एक token जैसे कि ERC20 की मैं बात कर लेता हूं, तो it is one of the token. तो दोस्तों कॉइन्स के केस में इनके पास खुद का अपना Blockchain होता है, मतलब इनके खुद के अपने भैया रूल्स होते हैं, कुछ प्रोसीजर होते हैं, कुछ प्रोटोकॉल होते हैं, कुछ नियम होते हैं, कुछ सॉफ्टवेयर होते हैं कि भैया किस तरीके से माइनिंग होनी चाहिए, किस तरीके से कोई एक पर्टिकुलर क्लाइंट या फिर कस्टमर पार्टिसिपेट करेगा, ट्रांजैक्शन करेगा आपके उस Blockchain में। तो ये सारी चीजें यहाँ पे तामझाम हेडेक जो है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होता, यहाँ पे खुद का तो Blockchain है ही नहीं, वैलिडेट तो करना है ही नहीं ट्रांजैक्शन को, माइनिंग तो करना है नहीं, तो यहाँ पे खुद से कुछ करने लायक है नहीं यहाँ पे, क्योंकि खुद का Blockchain है नहीं। It's simple as like example अगर आप लोगे तो गाड़ी लेना, बराबर, अगर आप खुद अपने गाड़ी के ओनर हो, आपके पास गाड़ी है, तो उसका भैया मेंटेनेंस हो गया, उसका पेट्रोल हो गया, उसका सर्विसिंग, वो जो भी चीजें रहती हैं, उसका इंटीरियर हो गया, जो भी भैया मैनेजमेंट स्टफ रहता है, वो सब आपको यहाँ पे टेक केयर करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप कोई कार रेंट पे लेते हो, कुछ देर के लिए ट्रैवल करना है, बराबर है, जैसे कि अपन ओला उबर लेते हैं, कुछ देर के लिए कुछ डिस्टेंस पॉइंट ए से पॉइंट बी पे ट्रैवल करना है, तो भैया आपको जरूरत नहीं है वो सब कुछ तामझाम अपने दिमाग में चलाने का या फिर उसका खर्चा देने का। आपको सिर्फ जितना पर्पज है उतना ही उसका रेंट देना है और फिर छोड़ देना है, that's it. सो वो बिहेवियर है token की तरह, लेकिन खुद की गाड़ी को ओन करना और मैनेज करना वो सिचुएशन है coin की तरह। तो हर एक रिस्पेक्टिव Blockchain का अपना एक coin भी होता है, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मैंने यहाँ पे लिख के रखा हुआ है। अब जरा टोकन्स के बारे में और डिटेल में चर्चा करते हैं कि आप इस token को देख सकते हो as an representation of an asset of a respective object और अ फीचर और a functionality of a system. तो ये उसे रिप्रेजेंट करता है एक रिस्पेक्टिव token. ओके, जैसे अगर मैं आपको यार हाल ही का एग्जांपल दूं तो यार मैं गया था मिठाई की शॉप पे। अब दिवाली तो आ रही है, ठीक है, तो मिठाई की शॉप पे जाना बनता है, बट मैं मिठाई नहीं लेने गया था, मैं समोसे खाने गया था। अब जब मैं गया भैया शॉप में तो मुझे जहां पे ऑब्वियसली समोसे दिखे वहीं पे मैं गया, काउंटर पे तो गया नहीं। तो मैं बोला भैया दो समोसे पैक कर दियो जरा। तो बोलते भैया जी ऐसा नहीं मिलेगा, आपको पहले काउंटर पे जाना पड़ेगा, वहां से token लेके आना पड़ेगा, फिर हम देंगे। मैं बोला ठीक है भैया, token सिस्टम चलता है तो ठीक है। तो मैं काउंटर पे गया, पैसे दिए, पैसे के बदले में मुझे token मिले। ये याद रखना ये क्या हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है जो यहाँ पे भी होती है। तो मैंने काउंटर पे मालिक को पैसे दिए, उस बंदे ने मेरे को क्या दिया, token दिया, और वो चुपचाप token लेके मैं आ गया भैया जो समोसे दे रहा था उसके पास, और उसको ये token दिया और उसने मुझे दो समोसे दे दिए। तो मुझे ये समझ नहीं आया कि भैया ये आखिर हुआ क्या, मैंने तो token दिया और इसने मेरे को समोसे, इसको कैसे पता ये token का मतलब दो समोसे होते हैं, इसको कैसे पता ये token represents the two samosas that I am getting in return of the token, ये कैसे पता। तो मैंने फिर थोड़ा सा और दिमाग लगाया, मैं बोला शायद मैंने पहले इसको बोल दिया तो दो समोसे दे, तो शायद इसको पता होगा मेरी शक्ल और उस हिसाब से उसने मुझे समोसे पकड़ा दिए। तो मैंने क्या किया, चालाकी की, वापस से काउंटर पे गया, बिना कुछ बोले मैंने बोला एक काम कर भैया, एक ब्रेड पकौड़ा दे दो। चुपचाप बोला काउंटर पे। उसने मेरे को token दिया, वो token वही प्लास्टिक का होता है token, अपना लाल रंग का token था। अब किसको क्या ही समझ में आने वाला। तो मैं लिया वो token लिया और वो उस आदमी के पास वापस से गया, मैंने उसको token दिया। टू my surprise भैया उसने बराबर एक ही ब्रेड पकौड़ा मेरे को दे दिया। तो इससे तो मेरे को समझ में आ गया कि this token is actually representing some kind of object, a feature, a functionality of a respective system, granting access to those respective functionalities of the system. तो this is nothing but a token. वही चीज मैंने देखी, सीखी और वही चीज यहां पे भी आपको token में देखने को मिलेगी। यहां पे दोस्तों जो भैया token की बात चल रही है उसी के अलग अलग प्रकार भी एग्जिस्ट करते हैं, जिसमें से the most wanted प्रकार, the most talked about प्रकार जो है वो मैंने आपके सामने यहाँ पे लिख रखे हैं, उसके बारे में भी थोड़ा समझते हैं। गवर्नेंस token नाम की भी चीज होती है। गवर्नेंस token मतलब क्या, देख लीजिए यार, मान लीजिए आप किसी एक कम्युनिटी के साथ जुड़े हैं, किसी एक कंपनी के साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है, आपने कुछ पैसा दिया है, इन रिटर्न आपको क्या मिला यहाँ पे, token मिला। आपने दिए फंड्स, आपको मिला token, सिंपल सी बात है। अब इस token का क्या करें जिसको अपन गवर्नेंस token बोल रहे हैं, तो वो ऐसा होता है कि मान लीजिए वो जो एक रिस्पेक्टिव कंपनी है जिसने आपको जो है वो token दिए हुए हैं, अगर वो कुछ रिस्पेक्टिव डिसीजन लेना चाहती है, यानी कि एक प्रपोजल सामने रखती है जिसके ऊपर डिसीजन लेना है, तो उसने क्या किया, कोई प्रपोजल सामने रखा कि भैया ऐसा करना चाहता हूं मैं या ऐसा करना चाहती हूं मैं, तो फिर एज अ token होल्डर आपके पास वो अथॉरिटी होती है, आपके पास वो राइट होता है कि आप उस रिस्पेक्टिव प्रपोजल के लिए अपना वोट रखें। That is very important and that's what we are achieving in the governance token. उसके बाद आते हैं भैया यूटिलिटी, जैसा नाम वैसे ही काम। तो भैया जो भी आपके सिस्टम से जुड़ी हुई कंपनी, ऑर्गेनाइजेशन से, कम्युनिटी से, ग्रुप से जुड़ी हुई जो भी यूटिलिटी होगी उसका एक्सेस ग्रांट होने के लिए आप इस यूटिलिटी token का इस्तेमाल कर सकते हो। अब वो यूटिलिटी कुछ भी हो सकती है, कोई एक स्पेशल आपका फीचर हो सकता है, प्लेटफॉर्म स्पेसिफिक फंक्शन हो सकता है जिसको आप एक्सेस करना चाहते हो, जिसका आप यूज करना चाहते हो, यूटिलाइज करना चाहते हो, उसके लिए यूटिलिटी जो token है इसका इस्तेमाल भरपूर हद तक आप कर सकते हो। उसके बाद अगर आपके पास वो token होगा तो उसके बाद आता है सिक्योरिटी token, जैसा नाम वैसे ही भैया काम, फ्यूचर सिक्योरिटी के लिए आप यहाँ पे as a basic prior investment के तौर पे भी इन टोकन्स को खरीद सकते हो और साथ ही साथ वो जो भी एसेट होगा उसका कुछ ना कुछ partial fraction ownership of that respective asset वो भी आप अपने पास रख सकते हो with that respective security tokens. तो I hope दोस्तों इस वीडियो के जरिए, इन सारे एग्जांपल्स के जरिए आपके दिमाग का जो कंफ्यूजन है in between this coin and token terminology वो क्लियर हो गया होगा। अगर हो गया होगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, उससे भी ज्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। Thanks a lot दोस्तों फॉर वाचिंग this video.